हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके लिए रीडिंग लेकर आए हैं कि Aapke Partner Ke Dil Aur Dimag Mei Kya Chal Raha Hai। पहले हम दिल के कार्ड निकालेंगे, फिर हम दिमाग के कार्ड निकालेंगे, दोनों का देखेंगे। और ये collective reading है, इसमें सभी बारह राशियों के लिए है ये रीडिंग। आपके पर्सन की कोई भी राशि हो सकती है। हम क्विक एनर्जी चेक करेंगे और देखेंगे कि आपके पर्सन के दिल में क्या चल रहा है। पहले हम दिल के कार्ड निकालेंगे और फिर हम जो है दिमाग के कार्ड निकालेंगे, ठीक है। चलिए अभी हम उनके माइंड के कार्ड निकालते हैं। मुझे यहाँ पर जो है एक सॉन्ग चैनल हुआ है अभी अभी कि दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं, ठीक है। ये अभी अभी मुझे सॉन्ग चैनल हुआ है, मुझे नहीं पता आपके आपके पार्टनर को जो है पसंद हो या फिर इस रीडिंग से मैच करता हो, मुझे नहीं पता। अभी तक मैंने कार्ड शुरू भी नहीं किए हैं पढ़ने, ठीक है। तो देखिए, शायद आप लोग नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं, लॉन्ग डिस्टेंस पे हैं, और मुझे अभी अभी ये सॉन्ग चैनल हुआ है कि दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं, ठीक है। तो मतलब उनके कदम तो आपकी तरफ आने की कर रहे हैं, फिर रुक जाते हैं, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं क्या एनर्जी है। देखिए, मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है गाइस कि आपके पर्सन जो है आपसे मूव ऑन होकर गए थे पास्ट में, वो आपके साथ में आगे लाइफ को नहीं देख रहे थे। उनका दिल कहता था कि नहीं, ये पर्सन मेरे लिए ठीक नहीं है, ये पर्सन जो है इसके साथ मैं आगे अपनी लाइफ को नहीं देख सकता, यानी कि मैं इसके साथ आगे नहीं चल सकता। हो सकता है कि आपके पर्सन स्कॉर्पियो हो या आप मेरी व्यूअर्स स्कॉर्पियो हो, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, क्योंकि टावर का कार्ड आया है तो स्कॉर्पियो की लाइफ में टावर बहुत ज़्यादा आता है, बार बार टावर आता है। तो हो सकता है कि आपकी लाइफ में बार बार टावर आ रहा हो। और मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि बार बार टावर आने की वजह से बार बार आप लोग सेपरेट होते हैं, फिर मिलते हैं, फिर सेपरेट होते हैं, फिर मिलते हैं। तो उनका दिल ऐसे कहता है कि मुझे इस रिलेशनशिप से आउट हो जाना चाहिए, मतलब निकल जाना चाहिए, ऐसा वो सोच रहे हैं। एक बार तो उनका दिल कहता है कि मुझे बात करनी चाहिए, फिर जब वो बात करते हैं तो उनके लाइफ में टावर आ जाता है, क्योंकि दोनों ही पार्टनर जो हैं हार्श वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। और यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि एक बार तो उनका दिल करता है कि कमिटमेंट दूं अपने पार्टनर को, कोई गिफ्ट दूं उनको, ठीक है, और दूसरे ही पल जो है वो फिर सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि मैं ऐसा करूंगा, आगे ले जाऊंगा लाइफ को, फिर से टावर आ जाएगा। इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो आपके पर्सन जो है आपके साथ रिस्क लेना भी चाहते हैं और आपके पर्सन को टावर का डर भी लग रहा है, और ये भी देख रहे हैं कि आप इसे उनका संसार भी है। उनका दिल कहता है कि नहीं, इस पर्सन को तो मुझे छोड़ना नहीं है, इस पर्सन के साथ मेरी ज़िंदगी बनी हुई है। तो आपके पर्सन जो है आपको छोड़ना भी नहीं चाहते हैं। उनका दिल ये भी कहता है कि नहीं नहीं, इस बंदे से मुझे दूर नहीं जाना है, क्योंकि इसी से मुझे कंप्लीट फील होता है और इसको कमिटमेंट देना चाहिए। लेकिन दूसरे पल उनका दिल कहता है कि नहीं नहीं, मुझे मूव ऑन कर लेना चाहिए।
क्योंकि ये आगे चल नहीं सकता है, ठीक है। यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स आ रही हैं, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि इसकी वजह से आपके पार्टनर कभी-कभी ये सोचते होंगे कमिटमेंट देना चाहिए, ठीक है, आपसे बात भी करते होंगे, बातों बातों में आपकी लड़ाई होती होगी, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो उनका दिल कहता है कि मुझे रिस्क लेना चाहिए, ठीक है, लेकिन यहाँ पर टावर का डर लग रहा है, ठीक है। तो शायद इसी वजह से ये सॉन्ग चैनल हुआ मुझे अभी अभी कार्ड निकालते निकालते। तो अभी मैं उनके माइंड की बात करूं तो माइंड में उनके बहुत स्ट्रेस है, रातों को सो नहीं पा रहे हैं। उनको ऐसा लगता है कि ये पेन मुझे ही क्यों मिल रहा है इस रिलेशनशिप में, शायद मैं ही ये पेन देख रहा हूँ, मुझे ही इतना पेन मिल रहा है, मैं ही सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा रहा हूँ। और आपके पर्सन को हो सकता है कोई मेजर सर्जरी भी हुई हो, उनको बैक पेन भी हो सकती है, उनको कोई और इशू भी हो सकती है, ये मतलब बर्डन सा लगने लग गया उनको। माइंड भी कहता है कि मुझे कौन सा रास्ता चुनना चाहिए, मेरे पास दो रास्ते हैं, एक फैमिली को जाता है और एक अपने पार्टनर को जाता है, तो मुझे कौन सा रास्ता चुनना चाहिए, ठीक है, या फिर मैं स्पिरिचुअलिटी की तरफ आगे बढ़ूँ। तो कुछ के पार्टनर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि काफ़ी स्पिरिचुअल भी हो रहे हैं, कि वो उन्होंने गॉड को सरेंडर कर दिया है कि गॉड आप ही जाने, मुझे रास्ता नज़र नहीं आता कि मुझे कौन से रास्ते पर चलना है, मैंने तो आपके ऊपर ही छोड़ दिया है, अब आप मुझे रास्ता दिखाएं कि मुझे किस रास्ते पर आगे बढ़ना है। हो सकता है कि आप लॉन्ग डिस्टेंस पे हों, या हो सकता है कि आपके पार्टनर जो हैं ऑन ऑफ की सिचुएशन में आपके साथ में रहते हों, आते हों चले जाते हों, आते हों चले जाते हों, इस टाइप की एनर्जी मुझे यहाँ पर ज़्यादा दिखाई दे रही है। और मुझे यहाँ पर ये भी दिखाई दे रहा है गाइज कि वो आपसे बात करना चाहते हैं, उनका माइंड कहता है कि मुझे उनसे बात करनी चाहिए, ठीक है, और एक नई शुरुआत करनी चाहिए। और उन्होंने गॉड को भी सरेंडर कर दिया है कि भगवान अब देखी जाएगी रिस्क लेने की, क्योंकि यहाँ पर उनका दिल कहता है कि रिस्क लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर वो कह रहे हैं कि मुझे बात करनी चाहिए चल करके, उनको मुझे बोलना चाहिए कि मुझे नई स्टार्ट करनी है। तो हो सकता है कि गाइस आपके पार्टनर जो है आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं, आपसे जो है कम्युनिकेट कर सकते हैं, आपको कोई कॉल या टेक्स्ट मैसेज कर सकते हैं। तो उनका दिमाग यही कह रहा है कि मुझे अपने पार्टनर से बात करनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो आपसे एक नई शुरुआत करने की सोच रहे हैं। यहाँ पर हो सकता है कि बहुत ही पैशनेट बिगनिंग आपसे करना चाहते हो, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि पूरी एनर्जी के साथ में फुल ऑफ पावर में आना चाहती हैं, अपने एम्परर पावर में आना चाहते हैं, शेर की तरह दहाड़ना चाहते हैं, जो कहीं वो भूल गए थे कि मैं शेर भी हूँ या गिद्दड़ी हूँ, वो गिदड़ बन के रह गए थे जैसे बीच में, है ना। तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि जैसे वो शेर की तरह अपनी ज़िंदगी जीना चाहते हैं अभी, तो हो सकता है कि वो आपसे बात भी कर सकते हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो उनका माइंड यही कहता है कि मुझे चलकर बात करनी चाहिए, फिर मैंने तो गॉड के ऊपर छोड़ दिया है कि जो भी होगा देखा जाएगा, पर मुझे शुरुआत तो करनी चाहिए, एफर्ट्स तो लगाने चाहिए अपनी लाइफ में, ठीक है। नहीं तो पछतावा ही रह जाएगा कि मैंने एफर्ट्स लगाई नहीं और मैंने ऐसे ही जो है युद्ध भूमि को छोड़ दिया। मतलब आपकी, आप लोगों की युद्ध भूमि लग रही है मुझे, क्योंकि बार बार लड़ाई होती है, टावर आता है, तो इस तरह से कि वो ये सोच रहे हैं कि फिर तो मुझे अफसोस रह जाएगा कि मैंने एफर्ट्स लगाए ही नहीं, मैंने रिस्क लिया ही नहीं, अगर मैं रिस्क लेता तो शायद हमारा रिलेशनशिप बेटर हो जाता।
तो ये आपके पार्टनर के हार्ट की है और ये आपके पार्टनर की माइंड की एनर्जी है, ठीक है। चलिए अभी हम एंजल की तरफ से कुछ मैसेज देख लेते हैं कि एंजल आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। क्या वाकई में ही आपके पर्सन जो है ऐसा सोच रहे हैं, एंजल्स की मर्जी से हो रहा है या वो खुद ही सोच रहे हैं, ठीक है। चलिए, भगवान चाहता है, क्योंकि उन्होंने सरेंडर कर दिया है, भगवान चाहता है कि वो खुद ही कर रहे हैं। वाओ, देखिए यहाँ पर जो है हमारे पास ट्रिपल वन है, तो आपके अंदर मैनिफेस्टेशन पावर बहुत ही स्ट्रांग है। तो आप मैनिफेस्ट करिए, जो भी आप अपनी लाइफ में चाहते हैं उसको मैनिफेस्ट करिए, ठीक है। एक्चुअल में आप क्या चाहते हैं, आप जो नहीं चाहते उसको मैनिफेस्ट ना करें, नहीं तो वो आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, ठीक है। इसलिए आप जो चाहते हैं उसको मैनिफेस्ट करिए, ये कहा जा रहा है। देखिए यहाँ पर सेवन हंड्रेड सेवनटीन नंबर क्या कहना चाह रहा है कि आपको जो है अपने पार्टनर के साथ में मिलकर के आगे बढ़ना चाहिए, ठीक है, और आपको ग्राउंडेड रहना चाहिए। आपके अंदर जो क्वालिटीज है ना, आपको उनको नहीं छोड़ना है। जो जैसा आप हैं वैसे ही आपको वो एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है, या आपको जैसे आप हैं वैसे ही आप रहिए। आपको अपने अंदर चेंज लाने की जरूरत नहीं है। अगर आप सच बोलते तो झूठ बोलने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो जैसा आप चल रहे हैं ना लाइफ में, वैसे चलते जाइए और आप अपने आप को स्वीकार भी करिए। ये भी कहा जा रहा है कि आपको अपने आप को स्वीकार करना है, ठीक है। आप अपने आप में यूनिक हैं, आप किसी से कम नहीं हैं। आप ये सोचे कि मैं किसी से कम हूं तो आप किसी से कम नहीं हैं। ये कहा जा रहा है एंजल की तरफ से कि आपको अपनी यूनिकनेस को छोड़ना नहीं है, ठीक है। यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि सिक्स फाइव वन के थ्रू कि आपके ट्विन फ्लेम जो है आपके ड्रीम में आएंगे और जो भी फीलिंग्स वो जाहिर करेंगे आपके साथ में, तो वो आपकी अवेकनिंग हो रही है। वो आपको देखना है कि वो क्या फीलिंग्स हैं, क्या आपको फील हो रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि आपकी अवेकनिंग हो रही है और आपके पर्सन की भी अवेकनिंग हो रही है, तो ड्रीम में आप दोनों मिल सकते हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये थी एंजल्स की तरफ से मैसेज आपके लिए। आई होप गाइस ये रीडिंग आपको रेजोनेट हुई। रेजोनेट तो please do like, share and subscribe my channel. Thanks for watching. Till next video, take care, bye bye.